Hello dear student, my name is Vicky Kumar Bahadur और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul commerce academy में। आज का यह video Jharkhand academy council jac board class 11 term 2 के स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप वीडियो के स्क्रीन में देख सकते हैं कि कल यानी 20 तारीख को जो एग्जाम्स टर्म 2 का क्लास 11 का जो एग्जाम कल 20 तारीख को होने वाला था उस एग्जाम को आप कैंसिल कर दिया गया है। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, Jharkhand academy council jac board ने और झारखंड सरकार ने अभी अभी ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया है कि आप लोगों का 20 तारीख को यानी 20 जून को जो एग्ज़ाम आप लोगों का Accountancy का, कॉमर्स वालों का Accountancy का और आर्ट्स वालों का ज्योग्राफी का जो भी एग्ज़ाम होने वाला था वो सारे एग्ज़ाम्स को अब कैंसिल कर दिया गया है। और सिर्फ कल का एग्ज़ाम को ही कैंसिल नहीं किया गया है, बल्कि कल पूरे झारखंड में जितने भी सरकारी स्कूल या जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं उन सारे प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस को भी कल के लिए जो है वो बंद कर दिया गया है। तो बहुत ही बड़ा ब्रेकिंग न्यूज है कि कल Jharkhand academy council jac board का क्लास 11 टर्म 2 का Accountancy का और ज्योग्राफी का जो एग्जाम 20 तारीख को होने वाला था उस एग्जाम को अब झारखंड सरकार ने कैंसिल कर दिया है। तो अब मैं बताता हूं कि आखिरकार आप लोगों का एग्जाम क्यों कैंसिल किया गया और आप लोगों का एग्जाम जो है वो कब होगा। देखो, ये जो है ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट है प्रभात खबर के द्वारा। यहाँ पे लिखा गया है कि एग्जाम कैंसिल होने का मेन रीज़न क्या है, तो बोला गया है अग्निपथ प्रोटेस्ट, यानी झारखंड के सरकारी और प्राइवेट स्कूल सोमवार को बंद रहेंगे। और देखो, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ ये बोला गया है कि 9वीं और 11वीं की परीक्षाएं स्थगित है, यानी कल जो भी परीक्षाएं होने वाला है वो परीक्षा जो है वो अब स्थगित होगा। और ऐसा क्यों हुआ है, तो इसका सबसे बड़ा रीज़न आप सभी को पता है कि जो अग्निपथ योजना जो सरकार के द्वारा निकाला गया है उसका विरोध पूरे इंडिया में किया जा रहा है। युवा जो है उससे काफ़ी नाराज़ हैं और पूरा उसका विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। आपने सुना होगा बिहार हो गया या बाकी स्टेट्स में जो है काफ़ी लोगों को या काफ़ी संपत्तियों को नुकसान हुआ है। तो उसको देखते हुए गवर्नमेंट का यह आशंका है कि शायद झारखंड में भी इसकी संभावनाएं हैं, तो उन्हें नियंत्रित करने के लिए और स्टूडेंट्स को कोई भी परेशानी ना हो, किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो, इसको देखते हुए ही कल जो एग्ज़ाम्स 20 तारीख को जो एग्ज़ाम्स होने वाला था उन सारे एग्ज़ाम्स को झारखंड सरकार ने कैंसिल कर दिया है। और सारे स्कूल्स और कॉलेजेस को भी जो है सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूल के कॉलेजेस को जो है वो बंद रखा जाएगा। ठीक है, तो अब सबसे पहला सवाल आता है कि आखिरकार कल जो आप लोगों का एग्ज़ाम्स कैंसिल हुआ है, क्या इसके बाद सारे एग्ज़ाम्स कैंसिल हो गए हैं, यानी जितने भी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं क्या वो सारे एग्जाम्स कैंसिल हो गए हैं या सिर्फ कल का एग्जाम कैंसिल हुआ है? और अगर सिर्फ कल का एग्जाम कैंसिल हुआ है तो इसका एग्जाम्स दोबारा कब हुआ जाएगा? तो देखो, अभी सिर्फ यही यहाँ पे लिखा गया है कि आप लोगों का जो है वो कल का एग्जाम्स कैंसिल हुआ है, यानी 20 तारीख का एग्जाम कैंसिल हुआ है। आगे जो एग्जाम्स होने वाले हैं, अगर स्थिति सामान्य रहती है तो आगे के जो एग्जाम्स है वो अपने रूटीन पे ही, अपने शेड्यूल पे ही होंगे। और कल जो एग्जाम्स कैंसिल होगा उस एग्जाम्स को, जैसे Accountancy का जो आप लोग का एग्जाम कैंसिल हुआ है, उस Accountancy का एग्जाम 8 तारीख के बाद लिया जाएगा। ठीक है, तो बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि कल आप लोगों का Accountancy का जो एग्जाम होने वाला था वो एग्जाम अब नहीं होगा। Jharkhand academic council jac board के द्वारा कल नोटिस जारी कर दिया जाएगा। आप सारे स्टूडेंट्स कल सुबह के पेपर को जरूर देख लीजिएगा, उस पेपर में साफ-साफ शब्दों में झारखंड एकेडमिक काउंसिल के द्वारा अनाउंसमेंट दिया जाएगा। तो कल का पेपर आप सभी लोग जरूर देखिएगा। जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल में दोस्त हैं, चाहे व्हाट्सअप चलाते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं या फेसबुक चलाते हैं, तो उन सब में जो है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपके सारे दोस्तों को जो है इसकी जानकारी मिल सके और एग्जाम से रिलेटेड उनको जानकारी मिल सके। ठीक है, नेक्स्ट टाइम जो भी अपडेट आएगा उसकी जानकारी मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।